की हाल चाल बच्चा लोग, कैसन बा? उम्मीद करते हैं सभी लोग बढ़िया और चकास होंगे। आपने ये आइडेंटिटी पढ़ रखी होगी कि a plus बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b and a minus b का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus two a b. अब इन पर आधारित हम लोग कुछ factorisation इस वीडियो में करने वाले हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर एक क्वेश्चन है x square plus eighty one plus eighteen x, अब इसका factorisation हमको करना है तो कैसे करेंगे? अब इस तरह के factorisation में हमको ये चेक करना होता है कि कहीं ये a plus बी का होल स्क्वायर या a माइनस बी के होल स्क्वायर वाले आइडेंटिटी से मैच तो नहीं करता है, क्या उसको फॉलो तो नहीं करता है। तो यहाँ पर देखिए हर जगह प्लस है, तो अगर ये बनेगा भी तो a plus बी का होल स्क्वायर वाला बनेगा, a माइनस बी का होल स्क्वायर वाला नहीं बनेगा। तो देखते हैं क्या ये a plus बी के होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी को फॉलो करता है या नहीं करता है। कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले देखिए कि कहाँ से आप किस वाले टर्म से स्क्वायर बना सकते हैं। तो यहाँ पर डायरेक्ट एक्स स्क्वायर बना हुआ है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और देखिए यहाँ से भी स्क्वायर बन जाएगा, तो यहाँ से स्क्वायर बनेगा ये नाइन का, नाइन का स्क्वायर होता है एट्टी वन। तो हमको ए स्क्वायर वाला पार्ट मिल चुका है और बी स्क्वायर वाला पार्ट मिल चुका है। अगर यहाँ पर हमको अब टू ए बी मिल जाता है, अगर यहाँ पर टू ए बी मिल जाता है तो ये a plus बी के होल स्क्वायर के जैसा बन जाएगा। तो चेक करते हैं क्या ये टू ए बी को फॉलो करता है या नहीं करता है। तो टू और ए की जगह एक्स है और बी की जगह यहाँ पे नाइन है। तो अब देखिए यहाँ पर टू ए बी, टू में नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे एटीन, एटीन एक्स, एटीन एक्स यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है। यानी कि ये जो क्वेश्चन दिया था ये a plus बी के होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी को फॉलो करता है, यानी कि इसको हम लोग लिख सकते हैं a plus बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में। तो ये ऐसे हो जाएगा x प्लस नाइन का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा इसका factorisation. अब इसको चाहें तो दो पार्ट में लिख सकते हैं, x plus nine, x plus nine. Next question है nine x square minus twelve x plus four. अब इसको देखिए यहाँ पर भी देखते हैं कि पहले स्क्वायर वाला पार्ट कहाँ से मिलेगा। तो नाइन एक्स स्क्वायर को हम लोग लिख सकते हैं थ्री एक्स का स्क्वायर, और अगेन यहाँ पर फोर, फोर से भी हमको स्क्वायर वाला पार्ट मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा टू का स्क्वायर। तो ए स्क्वायर वाला पार्ट हो गया, बी स्क्वायर वाला पार्ट हो गया। तो यहाँ से हम चेक करेंगे टू ए बी बना के कि क्या टू ए बी से हमको ट्वेल्व एक्स मिलता है या नहीं मिलता है। तो टू, अब ए की जगह है थ्री एक्स और b की जगह टू। तो एक बार चेक करते हैं, टू का थ्री में मल्टीप्लाई सिक्स, सिक्स का टू में मल्टीप्लाई ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व एक्स यहाँ से मैच कर रहा है, यानी कि इसको हम लोग a माइनस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो थ्री एक्स ए की जगह है और b की जगह टू है, थ्री एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं three x minus two multiplied by three x minus two. Next question लेते हैं, x square minus x plus one by four. अब देखिए एक्स स्क्वायर पहले से स्क्वायर में है और यहाँ पर वन बाई फोर को लिख सकते हैं वन बाई टू का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन एंड टू का स्क्वायर फोर। अब चेक करते हैं टू ए बी बनाकर, तो टू ए की जगह एक्स और बी की जगह वन बाई टू। अब टू ए बी वाले पार्ट में देखिए ध्यान से, अगर टू से टू को कैंसिल कर देते हैं तो अगेन यहाँ पर एक्स बचता है और पहले भी यहाँ पर एक्स ही लिखा हुआ है, यानी कि एक्स को हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी यहाँ पे टू ए बी फॉर्म यहाँ पर बन सकता है। तो कुल मिला जुला कर अगर देखा जाए तो ये a माइनस बी का होल स्क्वायर के जैसा बन सकता है। तो इसको लिख सकते हैं हम लोग x minus one by two का होल स्क्वायर। अब चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं x minus one by two into x minus one by two. Next question करते हैं, four x square plus nine y square plus twelve x y. अब इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए अगेन यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं टू एक्स का square and nine y square को लिख सकते हैं थ्री वाई का स्क्वायर। और फिर से इसको टू ए बी बनाकर चेक करते हैं तो टू ए की जगह पे टू एक्स और बी की जगह पर थ्री वाई। अब चेक करते हैं टू का टू में मल्टीप्लाई फोर, फोर का थ्री में twelve x y, twelve x y यहाँ पर मैच कर रहा है, यानी कि जो हमने लिखा है वो सही लिखा है। तो ये बन जाएगा a plus b का होल स्क्वायर के जैसे, यानी कि ए की जगह टू एक्स है और बी की जगह थ्री वाई है, तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा। तो इसको again two x plus three y multiplied by two x plus three y भी लिख सकते हैं। एक लास्ट क्वेश्चन लेते हैं, forty five a cube b plus five a b cube minus thirty a square b square. अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, इसमें कुछ कॉमन हो सकता है। यहाँ पर 45 है, यहाँ पर 5 है और यहाँ पे 30 है। तो यहाँ पर 5 दिख रहा है आपको, तो सबके पास से 5 हमको मिल सकता है। तो 5 को यहाँ पे कॉमन कर लेंगे और साथ ही देखिए इसके पास ए है और यहाँ से भी ए मिल जाएगा, यहाँ से भी हमको ए मिल जाएगा, तो साथ में ए को भी कॉमन कर सकते हैं। और इसके पास बी है तो बी यहाँ से भी मिल जाएगा और यहाँ से भी मिल जाएगा, तो फाइव ए बी कॉमन हो जाएगा।
तो यहाँ पे आप देखेंगे क्या क्या बचता है। तो पहले वाले टर्म में क्या बचेगा, फाइव निकलने के बाद फाइव में नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी फाइव हो जाएगा, और ए निकल गया तो ए स्क्वायर बचेगा और बी पूरा पूरा निकल गया है। और सेकेंड वाले में देखिए, सेकेंड वाले से फाइव निकल चुका है, ए भी निकल चुका है और बी क्यूब में से बी निकला है तो बी स्क्वायर अभी बचा रहेगा। ऐसे यहाँ पर थर्टी है, फाइव निकल चुका है तो सिक्स बचेगा और ए स्क्वायर में से ए निकल चुका है तो ए बचा रहेगा, बी स्क्वायर में से बी निकल चुका है तो बी बचा रहेगा। अब क्या करेंगे, अब देखेंगे कि किसका किसका स्क्वायर हम लोग लिख सकते हैं। तो नाइन ए स्क्वायर को लिख सकते हैं थ्री ए का स्क्वायर, बी स्क्वायर पहले से स्क्वायर फॉर्म में है, और सिक्स ए बी को टू ए बी बना के चेक करेंगे तो टू ए की जगह है थ्री ए और बी की जगह है बी। तो चेक करते हैं तो टू का थ्री में multiply six, six A B, six A B match कर रहा है, यानी कि हमने सही लिखा है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं थ्री ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और अगेन हम लोग चाहें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं three A minus B multiplied by three A minus B. ये हो जाएगा इसका factorisation. अब हम आपको एक क्वेश्चन देंगे जिसको आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि उसका आंसर क्या होगा। अगर आप ईमानदारी से पढ़ते हैं तो आप उस क्वेश्चन का जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। तो आपके लिए हमारा क्वेश्चन है x square plus six x plus nine, इसका factorisation करके आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है।